हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करंट अफेयर्स का एक नया टॉपिक हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि साइंस एंड टेक से संबंधित है, यानी अगर कहें तो जीएस पेपर टू का सेक्शन थ्री और इसके साथ साथ करंट अफेयर्स का भी ये क्वेश्चन हो सकता है, तो जीएस पेपर वन का सेक्शन टू। तो ये दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है बीपीएससी मेंस के लिए और बीपीएससी मेंस के लिए। हम लोग आज जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है Deep Web. इसको फिर दूसरा कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं Dark Web. अभी ये चर्चा में क्यों है? तो चर्चा में आने का जो मुख्य कारण है कि हाल ही में अमेरिका साइबर सुरक्षा कंपनी री सिक्योरिटी ने कहा है कि भारत का जो भारतीयों का पहचान है, आधार संख्या और उसके साथ साथ भारतीयों का जो पासपोर्ट का डिटेल्स है, ये दोनों डाटा मिला के लगभग 815 मिलियन भारतीय नागरिकों का व्यक्तिगत रूप से जो पहचान योग्य जानकारी होता है, जिसको पीआईआई कहते हैं, यानी पर्सनली आइडेंटिफाइएबल इंफॉर्मेशन, इस इंफॉर्मेशन को Dark Web पर बेचा जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा एक कहा जाए तो नुकसान होने वाला है अगर इस तरह का इंफॉर्मेशन भारतीयों को अगर पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कलेक्ट करके और उसको किसी अन्य माध्यम के थ्रू किसी और देश में पहुंचाया जाए या किसी ऐसे लोगों तक उस इंफॉर्मेशन को पहुंचाया जाए जो कि इसको अनाधिकृत या इलीगल ढंग से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसका रिसिक्योरिटी का दावा है कि भारतीयों का 815 मिलियन भारतीयों का नाग भारतीय नागरिकों का जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, जो कि आधार संख्या और पासपोर्ट का जो डिटेल है, उसको जो है Dark Web पे बेचा जा रहा है। अब यहाँ पे आता है कि आखिरकार Dark Web है क्या। ऑनलाइन कंटेंट जो इनक्रिप्टेड है, ठीक है, लेकिन ये नॉर्मल ब्राउजर से नहीं खुल सकते हैं। जो कन्वेंशनल सर्च इंजन होता है उसके द्वारा अगर सर्च करेंगे तो उस पर नहीं आता है। इसके लिए स्पेशल ब्राउजर, स्पेशल सॉफ्टवेयर या स्पेशल टेक्निक का इस्तेमाल करके ही इस ऑनलाइन कंटेंट को एक्सेस किया जा सकता है। Dark Web को हम लोग सिंपल ढंग से समझे तो Dark Web उन साइट्स को संदर्भित करता है, उन वेबसाइट्स को बताता है जो अनुक्रमित नहीं है, केवल विशेष वेब ब्राउजर के माध्यम से ही एक्सेसिबल है, पहुंच योग्य है। Dark Web Deep Web का ही एक छोटा सा हिस्सा। Dark Web internet का एक छिपा हुआ भाग है जो केवल विशेष सॉफ्टवेयर, कॉन्फ़िगरेशन या प्राधिकरण का उपयोग करके ही इसको एक्सेस किया जा सकता है, जिससे कि इंटरनेट का एक ऐसा क्षेत्र बन जाता है जो कि जनरल जो उपयोग करता है उसके लिए आसानी से उपलब्ध नहीं होता है। मतलब ऑनलाइन ऐसे कंटेंट होते हैं जिसको कि नॉर्मल ब्राउजर के थ्रू या नॉर्मल व्यक्ति के द्वारा या औसत जो उपयोग करता है उसके द्वारा एक्सेसिबल नहीं हो और उसको असेस करने के लिए स्पेशल सॉफ्टवेयर, स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसी चीज़ को इधर भी लिखा हुआ है कि the term dark web refers to encrypted online content जो कि इंडेक्स नहीं है कन्वेंशनल सर्च इंजन पर। जो नॉर्मल सर्च इंजन है, जैसे गूगल हो गया, आस्क हो गया, याहू हो गया, या फिर और भी अन्य सर्च इंजन है, तो उस पर एक्सेसिबल नहीं है। मतलब उस पर अगर आप सर्च करेंगे तो वो इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। उसको इन्फॉर्मेशन लेने के लिए एक अलग स्पेसिफिक ब्राउजर, स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर या स्पेसिफिक कॉन्फ़िगरेशन की जरूरत पड़ता है। तो जनरली जो है टोर ब्राउजर का इस्तेमाल किया जा सकता किया जाता है आ, कुछ Dark Web या Deep Web के इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए। तो इसमें बहुत कुछ ऐसे कंटेंट को या ऐसे चीज़ों को शेयर किया जा सकता है जो आम पब्लिक के यानी कॉमन जो सर्च इंजन में नहीं उपलब्ध होता है। इस चीज़ को थोड़ा सा हम लोग और डिटेल से समझते हैं कि Surface Web, Dark Web और Deep Web है क्या। इसके लिए हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बढ़ते हैं। तो सबसे पहला चीज़ आता है वो आता है Surface Web. आप इस पिक्चर के थ्रू आप समझ सकते हैं कि Surface Web को किस तरह से डिफाइन किया गया है। मान लीजिए कि कोई एक पहाड़ है, वो जो ऊपर की ओर शो कर रहा है, जो दिख रहा है, ये हमारा Surface Web हो गया। जो पानी के अंदर है, जो दिख नहीं रहा है लेकिन एक्सेसिबल है, वहां तक पहुंचा जा सकता है, तो ये हो गया हमारा Deep Web. और तीसरा है कि Dark Web, जो कि बिल्कुल एक्सेसिबल वहां पे स्पेसिफिक टेक्निक या स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर के जरिए ही किया जा सकता है। ये आम ब्राउजर जो से, जैसे कि हम लोग Surface Web है, हम लोग ऊपर की चीज़ों को ही देखते हैं, अंदर की चीज़ों को नहीं दिखाई देता है। लेकिन Dark Web जो है बहुत डीप के अंदर, बहुत इसके अंदर के इंफॉर्मेशन को भी ये देखता है। तो ये हो गया Dark Web. सिंपल इसको मैं डिफाइन कर दिया हूँ। Surface Web को हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि एक ऐसा वेब है जो कि सर्च इंजन, जो सर्च इंजन होता है उसके थ्रू आसानी से हम लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं या उसको इंडेक्स हम लोग कर सकते हैं। यानी एक तरह से कह सकते हैं ये हमारा विजिबल पार्ट हो गया, ठीक है। तो आइसबर्ग है, जैसे कि मैंने अभी इसके पहले का भी फोटो दिखलाया, तो आइसबर्ग है, तो ये हमारा जो विजिबल पार्ट है ये हमारा Surface Web हो गया। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं जैसे गूगल, facebook, instagram, यूट्यूब, तो ये सारे जो है Surface Web है। Surface Web का मतलब यहाँ पे आपके जो कंटेंट है वो आपको देख सकते हैं कि आप खुद भी, मतलब कोई भी आदमी जो है, कोई भी व्यक्ति जो है इस इंफॉर्मेशन को देख सकता है, उस इंफॉर्मेशन को जिस इंफॉर्मेशन को आप शेयर करते हैं। तो ये हमारा हो गया Surface Web. जैसे ऑनलाइन शॉपिंग हो गया, सोशल मीडिया हो गया, ये सब इसी में इंक्लूड आता है। दूसरा आता है Deep Web.
Deep web क्या है? एक ऐसा एक लेयर है डाटा का, कंटेंट का, जो कि जैसे मैं इसके पहले मैं देखा था कि ये पानी के अंदर है, मतलब वो आइसबर्ग है जो कि समुद्र के अंदर है। अब यहाँ पर इस डाटा को कंटेंट किया गया। अब इस डाटा को क्या है कि कोई नॉर्मल ढंग से इसको एसेसेबल नहीं कर सकता है। डाटा है लेकिन इसको एसेसेबल Surface Web को एसेसेबल है, लेकिन Deep Web को डाटा को एसेसेबल नहीं है। यहाँ पे कुछ पर्सनल इंफॉर्मेशन होता है, लीगल डॉक्यूमेंट हो गया, प्राइवेट फॉर्म हो गया, रिसर्च पेपर हो गया, या फिर कुछ ऐसे नॉन इंडेक्स कंटेंट है, या मेडिकल रिकॉर्ड हो गया, ये सबको यहाँ पर सुरक्षित रखा जाता है Deep Web में, ताकि इसको कोई भी व्यक्ति यानी कोई नॉर्मल व्यक्ति जो है कॉमनली इसको जनरल ढंग से इस इंफॉर्मेशन को एक्सेस नहीं किया जाए। इसको एक्सेस करने के लिए कुछ इंक्रिप्टेड रहेगा, कुछ कोड रहेगा या फिर कुछ पासवर्ड रहेगा, उसको इस्तेमाल करके ही किसी का इंफॉर्मेशन या इस कंटेंट को, Deep Web के डाटा को हम लोग कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली लीगल पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है कि हाँ, कुछ अगर वैसी ज़रूरत पड़ गई तो हमारा कुछ लीगल एक्शन लेना है, चाहे लीगल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है, तो उसके लिए Deep Web का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हो गया हमारा Deep Web. और तीसरा जो हो जाता है वो हो जाता है Dark Web. अब Dark Web क्या है? Dark Web में आप देख सकते हैं कि सबसे जो आइसबर्ग हम लोग जिसको एक इमेजिन किए थे कि आइसबर्ग है, तो उसका सबसे निचला हिस्सा जो कि देखिए ऊपर में Surface Web में एसेसेबल है, Deep Web में बहुत डिफिकल्टी से एसेसेबल है, कुछ स्पेसिफिक लोग ही एसेसेबल कर सकते हैं, और Dark Web में मतलब बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक हो गया। ये बिना किसी स्पेशल सॉफ्टवेयर, बिना स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन को इस डाटा को एक्सेस नहीं किया सकता है। इसमें क्या हो गया? Private communication forum, Tor, illegal trade, illegal activity. तो अभी ऑनलाइन के माध्यम से अगर बहुत बड़ा अगर इलीगल एक्टिविटीज होता है तो इसी Dark Web के जरिए होता है। इस Dark Web को पकड़ पाना बहुत मुश्किल होता है। ये कोई साधारण टेक्निक या साधारण टेक्नोलॉजी के द्वारा इस इंफॉर्मेशन को शेयर किया जा रहा है या इस इंफॉर्मेशन पे क्या यहाँ पे Dark Web में क्या हो रहा है, इस कौन से डाटा है यहाँ पे, इसको सभी के लिए एसेसेबल नहीं होता है, बहुत ही रेयरेस्ट केस में ये एसेसेबल होता है। तो एक तरह से कहा जाए तो बॉटम ऑफ द ओशन है, ये समुद्र का सबसे निचला हिस्सा का डाटा है जो कि आप कोई भी साधारण तकनीक के द्वारा उस डाटा को एक्सेस नहीं किया सकता। तो इस तरह से हम लोग तीन तरह के वेब को समझें, Surface Web, Deep Web और Dark Web. यानी Surface Web जो हमें दिखाई देता है, जैसे सोशल मीडिया हो गया या फिर जो सर्च इंजिन्स हो गया, ये सब चीज़ हो गया। Deep Web हो गया जो कि कुछ लीगल एक्टिविटीज होता है, लीगल हो गया इंफॉर्मेशन या फिर प्राइवेट इंफॉर्मेशन जो है उसको यहाँ पे संरक्षित किया जाता है, इसको रखा जा सकता है और इसको एक स्पेशल टेक्निक के द्वारा ही इसको एसेस किया जा सकता है, मतलब नॉर्मल जो है एसेसेबल नहीं है। और तीसरा हो गया जो Dark Web है, काफ़ी ज़्यादा ये मतलब बॉटम ऑफ द ओशियन है, बॉटम ऑफ ओशियन यानी समुद्र के सबसे निचला सतह पे किसी आंकड़ा को अगर सुरक्षित रखा जाए तो उसको एक्सेस करना कितना मुश्किल है, ये उसी चीज़ को इंडिकेट करता है। यानी Dark Web पे वैसे इंफॉर्मेशन होते हैं जिसको एसेस करना बहुत ही मुश्किल है, जैसे कि समुद्र का एकदम सबसे निचला सतह को खोजने के बराबर है। तो इस तरह से तीन वेब को डिफाइन किया गया। अब है कि हम लोग इसको कुछ डाटा उल्लंघन के संबंधित कुछ मामले को देख ले तो 2018, 19, 22 में भी आधार डाटा को लीक होने की सूचना मिली थी, जिसमें बड़े पैमाने पर डाटा लीक के तीन मामले सामने आए थे, जिसमें से एक प्रधानमंत्री पीएम किसान वेबसाइट पर जो किसानों का जो डाटा था उसको कलेक्ट करके उसको Dark Web पे उपलब्ध करा दिया गया था। मतलब पीएम किसान पे वेबसाइट पे जितना भी पीएम किसान का जो एंट्री हुआ था वो सारा इन्फॉर्मेशन Dark Web पे उपलब्ध कराया गया था। इससे पहले 2023 में भी रिपोर्ट एक सामने आया था जिसमें कि मैसेजिंग प्लेटफॉर्म टेलीग्राम है, उसमें एक बॉट बनाया गया था, उसमें एक चैटबॉट बनाया था जिसमें कि उस भारतीय नागरिकों का व्यक्तिगत डाटा को वो धीरे धीरे करके चुरा रहा था। और वो डाटा उस कहाँ से चुरा रहा था, तो कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन था, CoWIN, Covid nineteen vaccine intelligence network, तो इस पोर्टल पे पंजीकरण जो डाटा था उस सारे डाटा को वो कलेक्ट कर रहा था। तो इस तरह की चीज़ें जो है डाटा उल्लंघन के मामले सामने आए हैं। इसको लेकर कुछ भारत में डाटा गवर्नेंस के संबंधित प्रावधान भी हैं, जिसमें कि आपको आईटी संशोधन अधिनियम 2008, जस्टिस के एस पुट्टास्वामी सेवानिवृत्त बनाम भारत संघ इस मामले में भी डाटा संग्रहण से संबंधित चीज़ें सामने आई थी। बी एन श्रीकृष्ण समिति 2017, सूचना औद्योगिक मध्यवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021 और उसी को बाद में फिर संशोधित करके फिर digital India Aadhaar, digital India अधिनियम 2023 का प्रस्ताव रखा गया। तो इस तरह से भारत में डाटा गवर्नेंस से संबंधित कुछ प्रावधान है। अगर आप मेंस का आंसर लिखते हैं तो ये इस पॉइंट को सिर्फ इतना आपको डाल देंगे तो सफिशिएंट है। और अगर इसके बारे में कुछ जानकारी रखना है कि आईटी संशोधन अधिनियम है क्या, तो इसके बारे में आप डिटेल में आप कहीं से भी कंटेंट इकट्ठा कर सकते हैं। अब इसका आगे का राह क्या है, तो आगे का राह लेके हम लोग चूंकि आधार की बात कर रहे थे तो यूआईडीएआई ने जो अभी जो है शुरू कर दिया है मास्क्ड आधार। मास्क्ड आधार पे मतलब कि जो आधार है उस पर फोटो नहीं दिखाई देगा और उस पर जो डिजिट है वो डिजिट पूरा नहीं दिखाई देगा, सिर्फ अंतिम चार जो डिजिट है वो प्रदर्शित करेगा। ठीक है, इसके अलावा जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए कुछ स्तरीय पहचान समीक्षा, समीक्षा समिति के माध्यम से स्वतंत्र निरीक्षण फिर से शुरू करने के लिए आधार अधिनियम में संशोधन किया जाना चाहिए। सरकार को अनिवार्य रूप से आधार उपयोग को स्वीकार उद्देश्यों तक ही सीमित रखना चाहिए और आधार प्रमाणीकरण अगर विफल हो जाता है तो उस पर वैकल्पिक प्रमाणीकरण विधियों को भी उपलब्ध कराना चाहिए कि अगर मान लीजिए आधार से किसी प्रकार आइडेंटिफाई नहीं हो तो कोई और भी माध्यम से आइडेंटिफाई करना चाहिए। उपयोगकर्ता अपने आधार डाटा को यूआईडीएआई की वेबसाइट या मोबाइल ऐप के माध्यम से लॉक करके इसको सुरक्षित भी रखे इसको। तो ये सारी चीज़ें जो है अगर टेक्निक इस्तेमाल किया जाए भारत सरकार के द्वारा तो बहुत हद तक जो आधार का जो डाटा चोरी करने के मामले जो बार बार दिखाई दे रहे हैं, जो सामने आ रहे हैं, उसको रोका जा सकता है।
डिटेल के लिए या फिर पीडीएफ के लिए आप N S K P Bihar dot com है, इसमें आप करंट अफेयर्स सेक्शन का जो कोर्स है उसमें आप register करेंगे तो वहाँ पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा और लेसन्स भी मिल जाएंगे। तो आप ज़रूर एक बार visit करें N S K P Bihar dot com. Thank you.